को है अगा है है україн के लो माई डिया इस्ट्राइंट तो इंग्लिस ग्रामर्य इस्ट्राइंट्ट अज हम आपको कि एंग्लिस क्रामर शिखाएंगे है यह फास्ट वीडियो और आप इंग्लिस ख्रामर्य के लिए और जो अगर आप English सीखना चाहते हैं तो आप step by step सभी वीडियो को देखी क्योंकि हर वीडियो का connection अगली वीडियो से होगा क्योंकि जो ग्रामर होता है यानि कि हिंदी व्याकर ग्रामर को हिंदी व्याकर कहते हैं यह सभी दूसरे संबंदित होते हैं तो पहले step by step part part one part two part three इस तरह आगे बढ़ते रहेंगे अगर आप चाहते हैं कि आपको अच्छी तरह इंग्लिस आजाएं इंग्लिस व्याकरन आजाएं व्याकरन सीखना एक अलग बात होता है और लेंग्वेज सीखना एक अलग बात होता है है ना तो हम इंग्लिस ग्रामर की बात कर रहे हैं यानिके हिंदी व्याकरन इंग्लिस ग्रामर को हिंदी में व्याकरन कहते हैं अगर हम व्याकरन की बात करेंगे तो व्याकरन का मतला बैकि हम एक लेंग्वेज सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले हम भासा के बारे में इस बात कर लेते हैं कि भासा आप होती क्या है कि है कि इसे सीखनें के लिए कि इविकी सीखने के लिए सबसे पहले हमें बहुत होती है संसार में बहुत सारी बहुतं आप 6500 के क्यों बहुत ही दुनिया मंay बहुते हैं तो और सभी के सब्ली अपने लेटर्ल होते हैं हैं अपने अपनी अलफवेट होती हैं मला होतीות हैं तो हम इंग्लिस के बात कर H determined है। तो अगर है विए दूस्री से पड़ता है फिर्यांग करें जो हम हिंग्लिस में ट्रांस्क लेट करके ग्रामर करते हैं जो हम पढ़ते हैं वह हिंदी का ही ट्रंसलेट होता है यह न तो अगर आप से एंदी ग्रामर आरी आती आज आ सेखना आपके लिए बहुत आसान अग्जा सांवर आती है तो आप उसे इंदी में करवट करें गांगे तो हींदी में समझना आपके लिए बहुत हम आपको दोनों ही language में समझाएंगे mostly English में और उसके अंदी ट्रंसलेट भी आपको बताते रहेंगे ठीक है जी तो अगर यह आपको वीडियो अच्छी लगे आपको लगता है कि हम भी वीडियो सही है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्त भासा के बारे में जान लेता है कि भासा क्या होती है ठीक एल्श्टोरें तो देखिए language हमने इसका प्रोनो पंसेशन भी लेख दिया भासा है ना भासा की डेफिनेशन यनके हिंदी व्याकरन की परिभासा ठीक है जी language is made by sound and symbols जो लेंग्वेज है कोई भी लेंग्वेज बनती पाइब साउंड निकलता है मुद्विशे बोलता है वह उन्हें एक सिम्बल दिया एक चिन दे दिया तो ये में ले ना ज़ैंके गोनाझ यूब देडी में एक से बहने के योग्या बना langogy है language is made by the sound and the symbols it can be different according to areas state and countries भासा हर शेतर की अलग हो सकती है हर राज्य की अलग हो सकती है इसी लिए दुनिया में 6500 के लगबख यानिके जो बासा हैं बोली जाती है ठीक है जी तो हर अस्थान की जैसे कि भई आप देखो इंदोस्तान में तो कि अनुसार होती है तो सभी तरह की बासा अलाग होती है तो सबी तरह और अलाग होती है सब के सिंबल सबकी साउंड से अलग अलग होती है समझने का तरीका है ना तो लेकिन बासा है क्या यह तो होगा बासा के जो बासा में यूज करते हैं उसके टूल से हैं ना एक तरह के तो इस्टुडेंट है लेंग्वेज इस दावे बासा क्या है बासा वैसा आदन है जिसके दुआरा एक आदमी एक मुनस्य दूसरे मुनस्य को अपने विचार अपनी भावनाएं अपनी चाहें अपने मन में जो उसके मन में जिग्यासा है दूसरों को बता सकता है और दूसरों की इचाहें दूसरों के विचार और दूसरों की बासा है जान सकता है यानकि कोमुनिकेट कर सकता है एक दूसरे से कोमुनिकेशन का एक साधन है एक माध्यम है जिसे हम बात करते हैं अब हम बोल रहे हैं तो आपको सुन कर सकते हैं या फिर टाइब कर सकते हैं तो यह सब लेंग्वेज के परकार है तो लेंग्वेज क्या है लेंग्वेज वह साधन है जिसके दुबार हम दूसरों को अपनी बात है समझा सकते हैं बाचीत का जरिया है जो बास आए तो आप समझगे होगे ये दो लेंग्वेज डेफिनिशन हमने इसकी लिखी है है आप दोनों याज कर लीजे जो लेंग्वेज कोई भी करामर होती है व्याकरन होती है इस्टुडेंट वो जो छोटी क्लास से और बड़ी क्लास तक एक जैसी होती है उसमें दीपली समझना चाहिए जो ये बाते आपको बताई जाती है ये लेंग्वेज आपको बताई जाती है इन्हें आपको एक अपनी एक रेजिस्टर बना लीजे उसमें नोट करते रहें और रोजान याद कीजिए लिख कर देखिए तो इस्टुएंट ये जो लेंग्वेज अगर टुएल्ग वाले बच्चे पर भी ये इव यह बात नहीं पता कि लेंग्वेज क्या है तो उसके कितने भाग होते हैं तो उसे भी इनिए सीखना ही होगा क्योंकि अगर कभी competition में जाते हैं तो उनमें भी बात आती है कि language क्या होता है कितने परकार क्यों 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 कोई भी question दे रहे हैं तो इस्टुएंटी जो competition के महत होते हैं उनके लिए भी जरूरी है और चोटी व्याकन सिखा रहे हैं हम आपको व्याकन कितने आवसकता नहीं होती है जैसे कि कोई छोटा बच्चा होता है वो अभी किसी भी देश में पैदा हुआ किसी राज्य में पैदा हुआ तो उसे व्याकन सीखने क्या हो सकता भासा वो स्वम ही सीख लेता है है नो सीखना क्या पड़ता है उसे व्याकन सीखना पड़ता है क्यों सीखने पड़ती है व्याकन हम इसलिए सीखते हैं ताकि किसी भी भासा को सुद लिखना बोलना और पढ़ना आ सके क्यों सिखते हैं व्याकरण किसी भी बादसा की व्याकरण की क्यों आपसकता होती है हमें उस बादसा को सुद लिखना पढ़ना और बोलना आ सके तो हम उसके लिए व्याकरण की आपसकता होती है और बादसा की आपसकता क्यों होती है आपको कुमूनिकेट करने के लिए एक दूसरे के वचारा को समझने के लिए, है न अपने विचारा को दूसरे को समझाने के लिए ठीक है जी समझ में और आ आ ना क्यों तो जी ये जारी डेपिरुपनिसं थी लांग्व MR रिशा की इन आप अचनich याद करोंने फिर थे काम डोफ लाइघने एक परकार है नहीं तो जी देर आर ठीज़ टाइप लेंग्वेज जो भासा यह वो तीन परकार की होती है है ने हैं नम्बर एक राइटिंग लैंगवेज राइटिंग लैंगवेज यानिके लिखित बासा है जो लिखित बासा क्या होती है जिसमें जिस लैंगवेज को हम जिसके जो साउंड होती है उन्हें सिंबल के द्वारा लिखते है कागज़ पैंसिल होती है हमारे पास क्योंकि लिखने के लिए हम्में कुछ ना उसने चाहिए गया यह ना तो हम उस पर लिखते हैं है तो देखिए हमने लिखा है Writing language is the written form of communication. Written language is the written form of communication. आई कोमनीकेशन कालने ही आउन कि रूप होता है और यह ना वैताज आई को अपने मन के विचार दूसरे को समझाते हैं दूसरों को तक पहुचाते हैं और दूसरे के विचार लिखना भी आता है वो पढ़ना भी आता है रिटिंग लेंग्वेज में यह नहीं होता कि भाई अपने लिखना लिखना सीख लिया हम उसे पढ़ भी सके यह भी इसी में आगता है और इसमें लिखने के लिए पैन और पेपर की आप सकता होती है ठीक है जी समझ रहे हैं तो जिस लेंग्वेज में लेंग्वेज को लेंड पेपर के द्वारा या किसी भी चीज़ के द्वारा लिखते हैं यह सफंधत। तर भी होती है थ्यां वो भी इटीनिय है थाख टाइप राइटर से करो या फिर आप 기 बोर से करें हैं तो एक लुखित रूप है 17 अबस्ट ना पिखना तर पर लिकना लेटर टाइपिंग एप्लिकेशन ना कोपी यह सब इसके एक्जम्पल है उद्धारन है तो जी लेकिट बस आपको समझवा गई होगी मतलब होता है मोखिक और मोखिक का मतलब क्या होता है जो हम मुह से बोलते हैं मोखिक भासा जो हम मुह के द्वारा बोलते हैं एक कोमनीकेशन विद लिप एंग टॉंग इसकार्ड और लेंग्विस एक ऐसी बातचीत है है ना एक ऐसा वारतलाप जिसमें जिसमें होंट और जीव का प्रियोग होता है औरल यानिके मोखिक भासा कहलाता है ना बासा का वह रूप जिसमें हम और जीव का प्रियोग करते हैं बोलने के लिए दूसरे से कोमुनिकेश्ट करने के लिए तो वह बासा का मोखिक रूप कहलाता है यानिके ओरल लेंग्वेज कहलाता है है नहीं देख लिए जे ओर लेंग्वेज मोकिल बासा है एक कोमनिकेशन भी दालिप हैंड टंग इसकार्ड ओरल लेंग्वेज इस दा एक्सचेंज ओब देयर आइडियाज वीद अधर परसंग इसमें हम क्या गरते हैं है अपने वीचारों को अपने भाव को अपने मर्गवाव को अपनी दसाओं को हैना अपनी हर फ्रेंग को दूसरे के साथ सेयर करते हैं कैसे करता है ओर्ली मूँ से बहुलकर ठीक है जी तौश्मा आपको कि औरल बहसा क्या होती है और लेंग воз100 क्या होती है है ainा इसमें हम ज किसी को आवाज लगाना फेस्टू फेस्ट बाते करना साथ साथ कार करना इंटर्व्यू देना यह सब क्या है यह सब और लैंग्विज के यह एक्जामपल है ठीक है तो जी अब है नंबर तीन साइन लैंग्विज वैसे इसका इतना यूज नहीं होता कुछ बुक में तो यह दी भी नहीं होती दो परकार की लैंग्विज देता है वह दो परकार की लैंग्विज होती है एक तो और अलार एक रिटिन लेकिन तीन तरह की लैंग्विज होती है यह किसी तरह की लैंग्व नटागर को सुछतनblock रूज करने के लिए छो JUNI ये इस वेज डूपर को योज करने के लिए चेह आए अपने हाथों को सुछतनल की वोज करने के लिए करने अपने हाथों का प्रियोग करते हैं, फिंगर का प्रियोग करते हैं, चैरे के जो एक्सपरिशन होते हैं, हाउ भाउ, है ना, उनका प्रियोग करते हैं, या किसी सरीर के दूसरे भाग का भी प्रियोग कर सकते हैं, है ना, जैसे कि मैं भी आपको हाथ से ऐसे सारा कर रहा कि यह सांकेतिक लेंग्वेज आगर आप किसी को बुलाने के लिए ऐसे करते हैं करते हैं तो यह सांकेतिक भासा है यानि यह साइन लेंग्वेज और बहुत बड़ा महत होता है जो देखिये अगर हमने लिखा है इसमें इट लेंग्वेज यूज़ बाई कोमनली डीप एंड डूब यह जो भासा है अधितर पराई समान नेता है जो बहरे होते हैं जिने सुनता नहीं या जो बोल नहीं सकते हुए इसका प्रियूब करते हैं जैसे कोई मारे सामने वाला बहरा इंसान है उस सुनता नहीं है हैं तो भई हम ऐसे करेंगे उस मुझी तरफ को आथ करेंगे ना तो वह समझ जाएगा कि उसे कुछ खाने के लिए का जा रहा है है अगर कोई सामने वाला बोल नहीं सकता डम है है तो इस्टुएंट को क्या करेगा अगर उसे खाने के लिए कोई चीच चाहिए वह भी ऐसे करेगा तो हम समझ लेंगे कि उसे खाने के लिए कुछ मांग रहा है तो जो इसका प्रियोग होता है अधितर यह जो गूंगे और बहरे इंसान होते हैं वह करते हैं आपने ब्रेन लीपी के बारे में सुना होगा है तो वह भी एक तरह की लैंग्वेज है ब्रेन लीपी जो इसे आग से चुँ चू कर जो ब्लाइन मंहेन उते हैं उन्हें ढ़र इसे चूँचआ कर देखता में पड़ता उन कि सेंस करके ब्रेन लीपी जो गशे ना धुद्धितक जो प 내रे हैं उल्नार पर नगया और ब्रेन लीपी अंद्धों के लिए मृड़ परसन के लिए है तो मैं इस बासा से किम्यूटीट करने में, बात्चीद करने में जा फिर कहीं इसके दवारो नोक्री भी कर सकते हैं हाँ है ना तो आप में यह इस तरह की जो लेंग्वाज होती है यह ऐसी होती हैं, साम्स क्यातिक बाता है इस और मैं जरूरी वी करें जब किसी से कोई बात चुपा नहीं होती है थीरे से कुछ कहना तो हम उसे और बासा हमें क्यों सीखनी चाहिए बासा की क्या सब्ताई हैं बासा कितने परकार की होती हैं तो यह सब हमने आपको बता दिया तो इसके ग्रामर जो नेक्स्ट वीडियो होगे इसमें हम इसके ग्रामर के बारे में बात करेंगे है ना अलफाबेट के बारे में बात करेंगे लेटर के बारे में बात करेंगे हैंना तो इसी परकार से से आगे बढ़ते चले जाएंगे अगर आप इंग्लिस सीखना चाहते हैं तो इंग्लिस को बोलना सीखिए जो आप वर्ड्स याद करते हैं सबसे जब्रब्लम कहाती हैं में आती है कि जब सीख तो लेटा है याद तो कर लेते हैं लेकिन उनका बोस्वार रहें कूझ और बात करें जट संसार की सबसे पहली भासा है संस्क्रत को कहा जाता है। संस्क्रत जो होती है वो सभी भाषाओं की जन्य है channels मानगों स्वस्यां के साथ इसका जनर मुआ रिकाहता है तो संसार की सबसे मदूरतम सबसे पीडिया लगने वाली भासा कुन सी होती है तो स्टुडेंट वो होती है मदर लेंगविज मात्र टंग तो यह निके जो हमारी मात्र भासा है वही दुनिये की सबसे प्यारी भासा है जिसमें प्याही कर सकते हैं अची तर, हैना जो में अपने माबआब से मसे लिए रिए तो दुनिये, अच्छी भासा वो ही वोगी है के और विस की हर जगा एऩी बासा एक एऩी बासा जो विस में हर जगा समझी जा सकती है पूरे संसार में हर कोई उसे समझ सकता है. है ना? कुछ एक दो परसेंट तक जो जानवर भी होते हैं वे भी इस बासा को समझ लेते हैं. ek denen. इसे कौन से बासा होती है? जिसे सब ही समझ लेते हैं? तो इस्ट्रेंट ऱाइंट वो बासा होते हैं है ना तो सांकेतिक बासा एक ऐसी बासा है जो विस में कहीं भी समझी जा सकती है है ना जो संस्क्रियत है ऐसा माना जाते हैं करम से कम पांच जार साथ पुरानी बासा है तो अगर यह ने जा साथ सभसे जाद कौन से बासा बोली जाती है तो इस पर में खरत है जो कूं जा यो पुरानी बासा है कुछ तो इसे कीनी वहसा उसे क्हाता है कि संसoire में सब सदिय बोली जैती आगे कुछ का सर्वे कहता है कि इंग्लीज भास ये सबसे जाद बोले जने वाली भासा है और तीसरे नंबर पर नंबर आता है आपकी हिंदी गान है ना हिंदी भी संसार प्रसार में आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप यह क्रें ओर अगर आप कुछ और बद्राव चाहते हैं या पहले कुछ किसी और टोपिक पर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप उसे कमेंट में लिख सकते हैं नहीं तो आप पार्ट बाई स्टेप सारी वीडियो देखते वीच लेजाएं और तो आपको हम एक्टी पैसिव डरेक्ट इंडरेक्ट है ना पार्ट ओपिस पीच यह सब आपको इसमें करा देंगे सब्जेट क्या है और जट क्या है है ना करें य watches मंडी में और क्या है है थैंपिंग और क्या है लिंकिंग वर्ब क्या है है ना ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव तो यह समाम आपको स्टैप बाइ स्टैप कराते चले जाएंगे ओके स्ट्रेंट तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें थैंक्यू फॉर वाचिंग इस वीडिटो